नमस्कार। आइए आज के इस चौथे भाग में हम देखेंगे कि हमने तीन भाग तक क्या पढ़ा और इस भाग में हम आगे क्या-क्या और जान सकते हैं, देखते हैं। हमने जो तीन भागों तक देखा था उसमें पहले माध्य विचलन देखा, फिर माध्य विचलन की परिसीमाएँ देखी। परिसीमाओं के बाद फिर हमने देखा कि प्रसरण और मानक विचलन कैसे ज्ञात करते हैं और इनके लिए जो अवर्गीकृत प्रेक्षण हैं उनमें प्रसरण और मानक विचलन कैसे निकालते हैं यह हम देख चुके थे। अब हम देखेंगे कि यदि हमारे पास वर्गीकृत बारंबारता बंटन सारणी है तब हम किस प्रकार से प्रसरण और मानक विचलन निकालते हैं। आइए, हमने देखा था कि अगर n प्रेक्षण हैं x1, x2, xn तक, इनका अगर हम प्रसरण निकालते हैं, अर्थात हमारे पास रो डेटा है, अवर्गीकृत प्रेक्षण हैं, ऐसी स्थिति में जब हम प्रसरण निकालते हैं तो सबसे पहले उस प्रेक्षणों का माध्य निकालते हैं और जब हम माध्य निकाल चुके हों तब प्रेक्षण से माध्य को माइनस करके उनका विचलन पता करते हैं। विचलन के बाद हम उस विचलन का वर्ग करते हैं और वर्ग करके जब जोड़ देते हैं और फिर उसका माध्य निकालते हैं, जब माध्य निकालते हैं तब हमारे पास प्रसरण आ जाता है, अर्थात प्रसरण यानी सिग्मा स्क्वायर। तो सिग्मा स्क्वायर निकालने का अवर्गीकृत डाटा का हमने देख लिया था। अब मानक विचलन के लिए हमने क्या किया था कि ये जो सिग्मा स्क्वायर है इसका वर्गमूल निकाला। क्यों निकाला था? क्योंकि जो हमने प्रसरण निकाला था वहां विचलन का वर्ग किया था, इसलिए इसका वर्गमूल निकाल करके जब हमने देखा तो उस तरह से हमारे पास मानक विचलन, स्टैंडर्ड डेविएशन हमें पता लग गया था। तो यहां तक हमने देखा कि रो डेटा या अवर्गीकृत डाटा का किस प्रकार से प्रसरण और मानक विचलन निकालते हैं। आइए आगे देखते हैं। अब हम देखते हैं कि हमारे पास दो तरह के बारंबारता बंटन और होते हैं।
एक असतत और दूसरा सतत, यानी डिस्क्रीट है या कंटिन्यूअस है। जब इस तरह से हमारे पास बारंबारता बंटन हो, इसका मतलब क्या है? एक हमें x दे रखा है या फिर f के साथ दे रखा है। अब x और f यदि हमें दे रखे हैं तो x की जो प्रेक्षण है उनकी बारंबारता प्रत्येक प्रेक्षण की वो हमारे पास f के रूप में है। अंतर अब क्या होगा कि हमें सबसे पहले माध्य निकालना है। जब हमारे पास केवल x था, f नहीं था, तब हमने माध्य निकाला था, x का कुल जमा किया और उसके बाद कुल प्रेक्षण से भाग दे दिया, माध्य मालूम हो गया। हमने दसवीं क्लास में इसको बहुत अच्छी तरह से x और f के साथ माध्य निकालना सीखा हुआ है। इसके लिए एक तरीका fx वाला है, f को x से गुणा किया, fx को गुणा करने के बाद हमने इसका टोटल पता कर लिया, सिग्मा fx। हमने f का भी कुल पता कर लिया और वो हो गया हमारे पास सिग्मा f। अब माध्य हो गया सिग्मा fx बटा सिग्मा f। इस तरह से पहले हम माध्य पता करेंगे और जब माध्य मालूम हो जाए तब x माइनस एक्स बार, बाकी तो वैसा ही है, x माइनस एक्स बार पता करने के बाद फिर इसका वर्ग करेंगे। लेकिन एक विशेष ध्यान क्या देना है इसी में कि मान लो मुझे x दे रखा है, मुझे f दे रखा है। हमने एक विचलन विधि भी पढ़ी थी, उसमें क्या था, यदि x के जो भी प्रेक्षण हैं यदि उनमें सभी में समान अंतर हो तो हम उसमें कोई बीच वाला अंक कल्पित माध्य लेकर के हम पहले d निकालते हैं और d निकाल करके h, h इसमें सभी प्रेक्षणों के बीच का अंतर होता है। फायदा क्या होता है, ये जो प्रेक्षण है ये एक छोटे रूप में हमें d के सामने आ जाते हैं। अब बजाय fx करने के हम fd कर लेते हैं और fd करने के बाद फिर हमें इसका टोटल करना है fd का, सिग्मा fd। तब माध्य हमारे पास हो जाता है कल्पित माध्य प्लस सिग्मा fd बटा सिग्मा f गुणा h करके। इस तरह से हम माध्य पता करते हैं।
लेकिन अगर मेरे पास सतत बारंबारता बंटन हो तब हम क्या करेंगे, हमें सबसे पहले वर्ग अंतराल दे रखा होगा। अब वर्ग अंतराल यदि मुझे दे रखा है, यहां पर भी जो विशेष ध्यान देना है, मान लो जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, इस तरह से हमें वर्ग अंतराल दिया हुआ है और साथ में हमें एफ दे रखा है। पहला ध्यान, जो इसकी उच्च सीमाएं हैं बहुत ध्यान से देखना, क्या सभी में समान अंतर है? अगर समान अंतर है तो विचलन विधि ज्यादा अच्छी है, नहीं है तो सबसे पहले तो x पता करेंगे जो इनके बीच का अंक होता है, जीरो और दस को जोड़ करके बीच में दो का भाग लगा देंगे, x मालूम हो जाएगा। और जब x पता हो जाए तब या तो एफ एक्स करके सीधा सीधा माध्य आ जाएगा, या फिर हमने यदि इन सभी उच्च सीमाओं में समान अंतर है तब x में से वही कल्पित माध्य लेकर के हम माध्य पता कर सकते हैं। अब यहां पर जो विशेष बात है, माध्य पता हो गया, x माइनस एक्स बार पता हो गया, हमने इसका वर्ग भी पता कर लिया, लेकिन ये x माइनस एक्स बार का वर्ग तो एक प्रेक्षण का है, और अगर एक प्रेक्षण का है जबकि मुझे तो f भी दे रखा है, इसलिए इसके बाद का जो कॉलम आएगा वो आएगा f गुणा x माइनस एक्स बार का वर्ग, अर्थात जो भी x माइनस एक्स बार यानी विचलन का वर्ग आए उसको आपको बारंबारता से गुणा करना है, और जब बारंबारता से गुणा कर देंगे तब आपके पास फाइनल आएगा sigma F x minus x bar का वर्ग। तब आप इस मानक विचलन के सूत्र में रख पाएंगे। अर्थात दो सूत्रों में अंतर क्या रहा, चूंकि बारंबारता है इसलिए इस वाले में एफ और साथ में गुणा हो रहा है, है ना। अगर ये प्रसरण पहले पता करेंगे तो वर्गमूल का निशान नहीं होगा, बस इतना सा देखना है। आइए एक उदाहरण देखते हैं। निम्नलिखित आंकड़ों के लिए प्रसरण व मानक विचलन ज्ञात करना है। हम जानते हैं कि प्रसरण हमें पहले पता करना चाहिए क्योंकि इसमें वर्गमूल नहीं है, और प्रसरण पता करने के बाद जब हम उसका वर्गमूल निकालते हैं तो मानक विचलन आ जाता है। यहां हमें क्या करना है, x लिखा, एफ लिखा। अब x को ध्यान से देखते हैं पहले। यहां दोनों में चार का अंतर है, यहां तीन का अंतर है, यहां छह का अंतर है। अर्थात जो मेरे पास x है उसमें समान अंतर नहीं है, और अगर समान अंतर नहीं हो तो ज्यादा इधर उधर सोचने के बजाय सीधा एफ एक्स करना ही सबसे अच्छा रहना है। और एफ एक्स करने के बाद फिर हमें माध्य निकाल लेना है, और माध्य का मतलब सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ। जब माध्य आ गया, इसके बाद x माइनस एक्स बार करना है। X माइनस एक्स बार करके अगले कॉलम में x माइनस एक्स बार का वर्ग करना है। फिर से ध्यान रखना, ये जो x माइनस एक्स बार का वर्ग आया है ये केवल एक x का आया है। जैसे मान लो ये चार है, केवल एक चार का आया है, जबकि चार कितने हैं? चार तो तीन हैं, चार अकेला नहीं है। ऐसे ही मान लो यहां आठ है, तो आठ अकेला नहीं है, आठ की बारंबारता कितनी है? पांच, यानी आठ प्रेक्षण पांच बार है। इसलिए वर्ग करने के बाद आपको इसे बारंबारता से गुणा करना ही होगा, और जब उससे गुणा कर लेंगे फिर आप जब इसको जोड़ेंगे तब आप इसका मानक विचलन भी बता सकते हैं और उससे पहले प्रसरण भी। आइए एक बार इसका हल देखते हैं। X F, अब देखें सबसे पहले एफ एक्स दोनों को गुणा किया, इसका टोटल 420, एफ का कुल 30। तो हमने सबसे पहले ये माध्य निकाला और माध्य आ गया हमारे पास 14। अब हमें x माइनस एक्स बार करना है। चार में से 14 माइनस किए, आठ में से 14 माइनस किए, इस तरह से 32 में से भी 14 माइनस किए, हमने x में से x बार पता कर लिया, फिर इसका वर्ग किया तो x माइनस एक्स बार का वर्ग यानी विचलनों का वर्ग, विचलनों का वर्ग करने पर ये सारा वर्ग आ गया। लेकिन इसका हमें टोटल नहीं करना, पहले इसको गुणा करना है बारंबारता से, और जब बारंबारता से गुणा करेंगे तो तीन को 100 से किया, पांच को 36 से किया, नौ को 9 से किया, इस तरह से गुणा करके हमारे पास अब जो कुल आया वो आया एक हजार तीन सौ चौहत्तर।
फिर हम प्रसरण में, प्रसरण यानी सिग्मा स्क्वायर, सिग्मा स्क्वायर में वही एक बटा एन एफ के साथ एक्स माइनस एक्स बार का वर्ग। इस प्रकार हम इसका प्रसरण बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। और जब प्रसरण निकाल लें तब हम मानक विचलन सिग्मा 45.8 का वर्गमूल, अगर हमें वर्गमूल आसान नहीं लग रहा हो, कुछ ऐसा लग रहा हो, तो आप प्रश्न में यहां भी छोड़ सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है कि आप इसको पूरी तरह से शुरू में करें, आप दशमलव के एक अंक तक भी निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आप आसानी से इस प्रकार के जो भी x और f वाले यानी असतत बारंबारता जो हमारे पास बंटन होगा उससे हम प्रसरण भी पता कर सकते हैं, यानी हम इसके आ, सिग्मा स्क्वायर निकाल सकते हैं और उसके साथ मानक विचलन भी पता कर सकते हैं। अब केवल एक ही तो सूत्र नहीं है, एक और भी सूत्र है, आइए आगे उसे देखते हैं। प्रसरण व मानक विचलन के लिए अन्य सूत्र। अब ये अन्य सूत्र का मतलब क्या है? बहुत आसान है। कई बार जो हमारे पास प्रेक्षण होते हैं उन प्रेक्षणों के आधार पर कौन सी विधि से हल करना ज्यादा आसान होता है, यह देखने के लिए कुछ और सूत्र होते हैं। यहां अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे पास हमने अभी तक किया था x और f, चाहे वर्ग अंतराल होगा तब भी हमें उसके मध्य बिंदु निकाल करके x निकाल सकते हैं। अब हमें क्या ध्यान देना है, यदि हमारे पास x छोटी संख्या हो, x कोई बड़ी संख्या नहीं है, डाटा भी आसान हो, तो हम क्या कर सकते हैं, पहले x स्क्वायर पता कर लें। अगर हमने x स्क्वायर पहले पता कर लिया, ध्यान रखना हमने माध्य नहीं निकाला है, विचलन नहीं निकाल रहे हैं। अब हम x और f दे रखा था, हमने सीधा x का वर्ग कर दिया। इसके बाद हमने fx निकाला और fx का वर्ग, यानी f को x से भी गुणा किया और f को x स्क्वायर से भी गुणा किया, और इन दोनों को गुणा करने के बाद जोड़ लिया, अर्थात ये हो गया सिग्मा एफ एक्स और ये हो गया सिग्मा एफ एक्स स्क्वायर। यहां ये विचलन विधि नहीं है, ये सीधा हमने x का वर्ग किया था, लेकिन कब करेंगे? जब x छोटी संख्या हो या आसानी से वर्ग हो जाने वाली संख्या हो। फायदा क्या होगा कि अब हम जब इसका सूत्र लगाएंगे तब आप देखें सिग्मा एफ एक्स का वर्ग और बटा एन माइनस, अगर हम इसको ध्यान से देखें तो ये हमारा माध्य है, सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ यानी एन। तो हमने माध्य से के वर्ग करके उससे माइनस कर दिया, तो सूत्र क्या बना? Sigma F I X I का वर्ग बटा सिग्मा एफ यानी एन माइनस माध्य का वर्ग। इससे हम आसानी से प्रसरण पता कर सकते हैं, वेरिएंस पता कर सकते हैं। और वेरिएंस पता होने के बाद एक और देख लें हम, हमने यदि इनमें से एन स्क्वायर लघुत्तम ले लिया, अब अगर एन स्क्वायर लघुत्तम ले लिया तो एक बटा एन स्क्वायर बाहर हो गया, यहां तो एक एन है, यहां एन स्क्वायर है, तो एन को गुणा हो गया एफ एक्स स्क्वायर के प्लस से minus sigma F I X I. ध्यान रखना, अब ये हमारा माध्य नहीं है। अगर हमें प्रश्न में साथ-साथ सारी चीजें आती हैं कि माध्य भी निकालो, प्रसरण भी निकालो और मानक विचलन भी निकालो, तब तो हमें ये वाला फॉर्मूला काम में लेना चाहिए, क्योंकि हमें माध्य निकालने को आया हुआ है। तो जब माध्य निकालने को ही आया है, माध्य निकालना ही है, तो माध्य निकाल करके उसका वर्ग कर दें। ये स्मार्ट तरीके होते हैं कि हमें किस तरह से कम समय में गणित में आनंद लेते हुए प्रश्न करें। लेकिन अगर मेरे को माध्य नहीं आया, केवल प्रसरण और मानक विचलन आया, तो मैं माध्य निकालने में अपना समय क्यों बर्बाद करूंगा? उस स्थिति में सीधा एक बटा एन स्क्वायर, एन गुणा sigma F X square minus F X के जमा के वर्ग के साथ लिख करके हम प्रसरण पता कर सकते हैं। और जब प्रसरण पता लग जाएगा तब मानक विचलन के लिए तो इसका वर्गमूल निकालना है। आइए एक उदाहरण देखते हैं। निम्नलिखित आंकड़ों के लिए अब यहां हमसे कहा गया है केवल मानक विचलन, प्रसरण भी नहीं पूछा है।
हम इस प्रश्न को दो तीन तरीके से कर सकते हैं। चाहे नहीं पूछा हो, हम चाहें तो पहले माध्य पता करके भी कर सकते हैं, चाहें तो माध्य की आवश्यकता भी नहीं है। फिर प्रसरण का फॉर्मूला लगाएँ या सीधा वर्गमूल वाला लगा दें, दोनों ही तरीके से हम इसे कर सकते हैं। लेकिन इस सूत्र से जब हम करेंगे तो जैसे मैंने x लिखा तीन, आठ, तेरह, अठारह और तेईस, इसके बाद f लिखा इसके साथ। अब सबसे पहले दोनों कामों में से कोई भी काम कर सकते हो, चाहें तो पहले एफ एक्स निकाल लो, उसके बाद एक्स स्क्वायर निकाल लो और एक्स स्क्वायर के बाद एफ एक्स स्क्वायर निकाल लें। हमें चूंकि माध्य की आवश्यकता ही नहीं है, हमें नहीं दे रखा, तो एफ एक्स का कुल, एफ एक्स स्क्वायर का कुल और एफ का टोटल, और एफ का टोटल हमें पता है कि एन होता है। ऐसी स्थिति में सीधा मानक विचलन का सूत्र भी लगा सकते हैं और वो क्या हो जाएगा, सीधा लगा देंगे एक बटा एन, और एक बटा एन के साथ हम एन गुणा सिग्मा एफ एक्स स्क्वायर, अर्थात ये जो इसका टोटल आया है हमने ये यहां पर लिख करके एन से गुणा कर दिया, माइनस अब सिग्मा एफ एक्स का वर्ग। जब हमने ये किया, अब यहां से जो सबसे आसान है, जिस बच्चे को गणना में, हल करने में अगर कहीं भी कुछ छोटी मोटी घबराहट होती हो तो आप सूत्र लिख करके इसका टोटल भरें, एन से गुणा करें, एफ एक्स का टोटल करके वर्ग कर दें, यहां तक भी अगर करते हैं तो काफी अच्छा आपको अपने अंदर आत्मविश्वास आ जाएगा कि आप कर सकते हैं और आप इसमें आनंद ले सकते हैं। आइए देखते हैं इसका हल। एक्स एफ, अब यहां पहले एफ एक्स निकाला हुआ है, आप देख लें, एफ एक्स का टोटल भी कर दिया 614 आ गया, एफ का कुल कर दिया 48 आ गया। इसके बाद पहले एक्स स्क्वायर पता किया, एक्स स्क्वायर पता करके एफ से गुणा किया, तब हमारे पास आ गया नौ हजार छह सौ बावन। और नौ हजार छह सौ बावन आने के बाद चूंकि हमें प्रश्न में मानक विचलन पूछा था सीधा, तो मुझे माध्य की भी आवश्यकता नहीं है, मुझे प्रसरण की भी लगता है आवश्यकता नहीं है। तो सीधा मानक विचलन का सूत्र लगा करके आप कर सकते हैं। और जब आप सीधा सूत्र लगाकर करेंगे तो आप देखेंगे बहुत आसानी से आप इसमें, लेकिन फिर से ध्यान दिलाता हूं, अगर लगता हो गुणा भाग कुछ बड़े हो रहे हैं तो इस बड़े गुणा भाग के आधार पर आप जहां तक और जितना आसानी से कर सकें करें। लेकिन एक प्रश्न मन में आता है कि सर जब इतना कठिन कठिन गुणा भाग आ जाते हैं तो इस मेथड की आवश्यकता कहां है? तो ऐसे प्रश्न जिसमें बड़े गुणा भाग आते हैं उसे भी हल करने के लिए एक लघुत्तर विधि होती है जिसे हम आगे पढ़ेंगे। तो आज हमने क्या-क्या देखा, आइए एक बार देखते हैं। हमने देखा कि जो सतत या असतत, जो बारंबारता बंटन है उसमें प्रसरण और मानक विचलन किस तरह से पता किया जाता है। तो मानक विचलन हमें पता है कि हम सिग्मा बराबर वर्गमूल करके सिर्फ इतना सा अंतर है कि एफ से गुणा होगा, केवल एफ से गुणा करके बाकी सब कुछ वैसा है जैसा एक अवर्गीकृत डाटा में होता है। प्रसरण और मानक विचलन के लिए एक और सूत्र पड़ा है और उस सूत्र में x के साथ x स्क्वायर पता करते हैं, विचलन पता नहीं करते, माध्य भी पता करना जरूरी नहीं है। अब इनका और क्या उपयोग आगे हो सकता है वो तो हम आगे देखेंगे, लेकिन यहां तक आप सभी पूरी तरह से अपना अभ्यास भी करेंगे और इसके संबंधित सभी प्रश्नों को आप लोग आसानी से हल कर लेंगे। धन्यवाद।